सो हे गाईज कैसे हैं आप क्या आप इस मईजून के समर वेकेशन में अपने फैमली के साथ इंडिया के खुबसूरत तूरिस्ट प्लेस पे जाने का प्लान कर रहे हैं तो ए वीडियो आपके लिए वन अस्टॉप सॉलूसन होने वाला है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप इस समर वेकेशन में अपने फैमली और बच्चो के साथ कहां का टूर प्लान कर सकते हैं वो भी सबसे एक कम बजट में तो इस वीडियो में लाच तक बने रहे हैं गाईज इस वीडियो को सुरू करने से पहले आप से एक छोटा सा रिक्वेस्ट होगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दे तो आईए इस वीडियो को सुरू करते हैं साथी गाईज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसी टाइम वीडियो को पॉज़ करके एक लाइक जरूर कर दे क्योंकि आपका एच छोटा सा स्टेफ हमारे लिए बहुत ही हेलफुल होता है इस लिस्ट का नंबर वन डेस्टिनेशन है नैनी ताल गाईज उत्राखंड में 68 एंडेट फिट की हाइट पर बसा हुआ एक अती खुबसूरत और मजदार हील अस्टेशन है नैनी ताल जहां जाना हर इंडियन का खुआईस होता है गाईज बचपन में हमें हील अस्टेशन के नाम पे सिफ नैनी ताल का ही पता था तो आप समच सकते हैं एक इतना फेमस जगह है साथ ही नियूली मेरेट कपल के लिए एक हनीमून का सबसे बेस डेस्टिनेशन में शे एक है यहां जानी के लिए आपको देली से डाइरेक्ट बस की सर्विस अब लेवल हो जाएगी या फिर आप काट गोडाम रेलवे स्टेशन तक भी आ सकते हैं जहां से नैनी ताल 35 किल संकत मोचन टेंपल मुक्तेशवर टेंपल हनुमान गरी टेंपल नैना पीक और मॉल रोट को बिजिट करने जा सकते हैं नैनी ताल के नियर बाई में कैंची धाम आसरम और जीम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी अबलेबल है तो आप यहां का भी टूर प्लान कर सकते हैं उटी तमिलाडू में नील गिरी पहारियों में 74 हैंडेट फीट की हाइट पर बसा हुआ एक बहुत ही खुबसूरत हील स्टेशन है जिसका नीरेस्ट एयरपोर्ट और डेलवे स्टेशन कोईमबेटूर है उटी में ट्वाय ट्रेन भी चलती है जो मट्टू पल्लेम से सु बहुत ही अमेजिंग है यहां के लिए आपका थ्री नाइट फोर डेस का टूर प्लान सफिसियंट है जिसमें आपका 10,000 पर पर परसंट तक एक्सपेंस आ सकता है यहां आप उटी हाउस बोट रोज गार्डेन संत स्टिफन चर्स बोटैनिकल गार्डेन दोबा बेटा पी कैपिटल सिटी है यहां आप लाइफ में एक बार जरूर विजिट करें सिलॉंग जाने के लिए आपको गुहाटी रेलवेस टेशन आना होगा यहां से सिलॉंग की दूरी 135 किलोमीटर है साथ ही सिलॉंग का नियरेस्ट एयरपोर्ट सिलॉंग में ही है गाईज तो आप सिलॉंग लेक, इलिफेंट वाटरफॉल, वाट्स लेक, नोका कलई फॉल, लेडी हैडरी पार्क, डॉन बॉसको म्यूजियम और सिलॉंग पिक को विजिट करने जा सकते हैं इस लिस्ट के नंबर फूर डेस्टिनेशन है डार्जलिंग गाईज डार्जलिंग वेस्ट बं आग में बस जाएगा आप लाइफ टाइम में सुंदरता को भूल नहीं पाएंगे गाईज डार्जलिंग अपने ट्वाइट ट्रेन के लिए बहुत ही जादा फेमस है यहां की मैजिकल वेदर के साथ आप ट्वाइट ट्रेन जरूर ट्राई करें जो न्यू जल्पाई गुरी से डार्जलिंग के दूरी 70 किलोमीटर है और सिल्ली गुरी से 65 किलोमीटर की दूरी है जिसके लिए आपको बस और सेयर टैक्सी की सर्विस अब लेवल हो जाएगी साथ में अगर आप प्राइवेट कैब लेना चाहें तो ओ भी आपके लिए अब लेवल है यहां के प्राइल, रोप वेव, पीश पगोडा, अब्सवेटरी हिल भीव पॉइंट, डाली मोनेश्टरी, चौरस्ता और रॉग गार्डन को बिजिट कर सकते हैं अगर आप न्यूजल पाई गुरी से ट्वाय ट्रेन का राइड नहीं लिये हैं तो आपको डार्जलिंग रेल्व लद्दाक इंडिया का सबसे एडवेंचरस टूरिस्ट प्ले से ज्यादा तर लोग लेह लद्दाक का बाइक ट्रीप पे जाना काफी पसंद करते हैं लेकिन इतना आसान भी नहीं है इसके लिए सेफ्टी का खासा ध्यान रखना होता है लेकिन बेचा टीसी की बस भी लेह लद्दाक जाती है साथ ही बहुत सारी टूर एंट्रेवल कंपनी के टूर पेकेज के थुरू भी आप लद्दाक जा सकते हैं यहां के लिए आपका 25,000 टू 30,000 पर पर संद का खर्च हो सकता है मिनिमम सिक्स नाइट सेवन डेज का टूर प्लान आपको बनाना होगा आप य प्रावर फोर्ट, हैमिस नेशनल पार्क, हॉल आफ फेम, जंसकार वैली, जंसकार रीवर और तंगलांगला पास को बिजिट करने जा सकते हैं तो गाईज यह रहे टॉप 5 प्लेसे जहां आप इस समर वेकेशन यानि मैज जून में जाने का प्लान कर सकते हैं गाईज आप को यह हमारा इंफोमेटिव वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर दें आपके इस छोटे से अस्टेफ से हमें काफी सपोर्ट मिलता है सो गाईज अब आप से मिलते हैं एक नए ब्लोग में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए अपनों का ख्याल रखिए टाटा बाई बाई टेक केर